दोस्तों, जहां 180 करोड़ की एनिमल की रिलीज डेट पोस्टपोन हो चुकी है, वो अपने सन्नी पाजी अपने Gadar 2 से डर के भाग चुके हैं। और अभी एनिमल के जो भाई डायरेक्टर हैं उन्होंने एक अपना वीडियो डाला है ट्विटर पे एंड इंस्टाग्राम पे। उन्होंने बोला कि अभी आप जानते हैं कि हमारी फिल्म 5 लैंग्वेज में आने वाली, हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़। तो हम भाई जो फिल्म के सॉन्ग्स ना, फिल्म के अंदर सेवन, सात सॉन्ग हैं और उनको अलग अलग भाषा में डब करने के लिए उनकी भाई जो राइटिंग है, लिरिक्स हैं, उसको लेके बहुत ज़्यादा भाई टेंशन है और अभी हमारा काम पूरा हुआ नहीं है, तो अभी हमें सॉन्ग के ऊपर काम करना पड़ेगा। और आप सब जानते हैं कि आप लोगों ने हमको बहुत ज़्यादा प्यार दिया था एनिमल के प्री टीजर को लेके, तो हम चाहते हैं कि हम फिल्म को भाई बहुत ही अच्छे लेवल पे लेके आएँ, तो हमको अभी टाइम चाहिए, इसलिए फिल्म अभी इस साल के एंड में रिलीज़ होगी दोस्तों। बट बट ये भाई बहुत ही गंदा, बहुत ही फद्दू है एक्सक्यूज। असल में भाई साहब वो अपने Gadar 2 से डर चुके हैं, क्योंकि भाई अब अपने Gadar 2 में नाना पाटेकर की एंट्री हो चुकी है एज अ विलन। आई जानते क्या पूरी खबर दोस्तों, सन्नी देओल और अमीषा पटेल स्टार Gadar 2 जल्द रिलीज होने वाली है 11 अगस्त को। तारा सिंह के किरदार में सन्नी देओल एक बार फिर धमाल कमाल बेमिसाल धूम मचाते दिखाई देंगे थिएटर में 4K quality में। भाई लोग बड़े पर्दे पे एक बार फिर सकीना को भाई साहब ओहो फील करने के लिए, उनको एंजॉय करने के लिए, उनकी तारीफ करने के लिए भाई बहुत बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं। इन सब के बीच यह खबर आ रही है कि नाना पाटेकर भी इस फिल्म का हिस्सा बन चुके हैं। बट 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 भाई वो इस फिल्म में ना ही लीड एक्टर हैं ना ही विलन है, वह फिल्म में एक्टिंग करते बिल्कुल भी दिखाई नहीं देंगे। उन्होंने इस फिल्म को अपनी आवाज़ दी है एज अ नरेटर। आप जानते हैं कि Gadar के पहले पार्ट में ओम पुरी जी ने आवाज़ दी थी, तो अभी Gadar 2 के सेकंड पार्ट में नाना पाटेकर ने जगह ले ली और वो इस फिल्म को करेंगे नरेट। आप जानते हैं कि जैसे कि ब्रह्मास्त्र आई थी, उसमें अमिताभ बच्चन की आवाज़ में किया गया था नरेटर, बट उन्होंने उसमें काम किया था। बट अपने नाना पाटेकर भाई Gadar 2 में काम नहीं करने वाले, ओनली नरेशन एंड डबिंग। और आप जानते हैं कि Gadar 2 का भाई खतरनाक दमदार ट्रेलर आने वाला है इसी महीने के सेकंड वीक में, और ये बिल्कुल ऑफिशियल न्यूज़ है कि नाना पाटेकर जुड़ चुके हैं इस फिल्म से। ये देखो, ये ट्विटर पे तारन आदर्श जो भाई बहुत ही सटीक रिव्यू दे, देते हैं और कमाई बताते हैं फिल्मों की। इन्होंने एक ट्वीट किया कि Nana Patekar does voice over for Gadar 2, hashtag Nana Patekar has lent his voice for Gadar 2, Nana's voice will introduce Gadar 2 to the movie goers at the very start of the film. दोस्तों देखो, एक बहुत ही खतरनाक सीन है भाई, गूज बम देने वाला।
दोस्तों मिलता अगली वीडियो में जो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली Gadar 2 के ऊपर, गदर की रिव्यू, कमाई एंड bahattar hoorain की स्पेशल स्क्रीनिंग के ऊपर। तब तक आपको करना सब्सक्राइब प्यार से दिल से अपने सन्नी पाजी के लिए, अपनी सकीना जी के लिए। तब तक bye guys, see you, take care.